हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल GovtJobsGate में। दोस्तों आज मैं बात करने जा रहा हूं Ministry of Defence यानी कि रक्षा मंत्रालय की बहुत बड़ी भर्ती के बारे में। इस भर्ती के लिए दोस्तों आप ऑल इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं। भर्ती की पूरी इन्फॉर्मेशन समझने के लिए दोस्तों वीडियो के अंत तक बने रहेगा। इस वीडियो में दोस्तों आपको स्टेप बाय स्टेप सारी इन्फॉर्मेशन बताई जाएगी कि इसमें किस किस पोस्ट की भर्ती है दोस्तों, क्या क्या क्वालिफिकेशन चाहिए और इस भर्ती का लोकेशन क्या है। ये सारी इन्फॉर्मेशन जानने के लिए दोस्तों वीडियो के अंत तक बने रहेगा। इस वीडियो के माध्यम से आपको सारी इन्फॉर्मेशन बताई जाएगी। दोस्तों इस भर्ती की इन्फॉर्मेशन जारी हो चुकी है। यदि आप चाहते हैं कि प्रत्येक सरकारी नौकरी की इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। इससे आपको फ्री में सरकारी नौकरी की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी और आप इस प्रकार किसी भी Recruitment की इन्फॉर्मेशन मिस नहीं कर पाओगे जो इस चैनल के माध्यम से आपको शेयर की जाती है। दोस्तों इस चैनल के माध्यम से आपको इंडिया के हर क्षेत्र की, हर स्टेट की, हर डिस्ट्रिक्ट की सरकारी नौकरी की इन्फॉर्मेशन सबसे पहले दी जाती है। आइए दोस्तों बात कर लेते हैं आज की भर्ती से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो गाइज आगे बढ़ते हैं। आज की भर्ती है रक्षा मंत्रालय की यानी कि Ministry of Defence की। दोस्तों ये बहुत बड़ी भर्ती है। ये भर्ती हो रही है दोस्तों आईएमए में यानी कि इंडियन मिलिट्री एकेडमी की दोस्तों ये भर्ती है। इस भर्ती में दोस्तों सैलरी की बात करें तो आपको बहुत ही अच्छी सैलरी दी जाएगी। आपको लेवल एक तथा लेवल दो की सैलरी दी जाएगी दोस्तों और आपका पे स्केल का रेंज होगा अट्ठारह हज़ार रुपये से लेके तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये। दोस्तों इस भर्ती में जहाँ तक फीस की बात है तो आपको पचास रुपये फीस का भुगतान करना है दोस्तों क्रॉस इंडियन पोस्टल ऑर्डर से यानी कि आईपीओ से, और S C S T, O B C, P H, ex serviceman तथा ई डब्ल्यू एस के लिए दोस्तों फीस एग्जेम्प्टेड है। ज़्यादा दोस्तों इस भर्ती से रिलेटेड इंपॉर्टेंट डेट्स की बात है तो इस भर्ती की लास्ट डेट है दोस्तों Rojgar समाचार में प्रकाशित होने के 45 दिन के अंदर दोस्तों इसकी लास्ट डेट है। इसका डिटेल दोस्तों मैं आपको आगे जाके बताऊंगा। दोस्तों इस भर्ती में जहाँ तक सिलेक्शन प्रोसेस की बात है तो इसमें एग्जाम तथा स्किल टेस्ट के बेसिस पे आपका सिलेक्शन किया जाएगा दोस्तों। और इस भर्ती का अप्लाई मोड है ऑफलाइन। इस भर्ती के लिए दोस्तों एक फॉर्म दे रखा है, फॉर्म भर के आपको अपनी एप्लीकेशन भेजनी है। किस तरह से आपको अपनी एप्लीकेशन भेजनी है इसका डिटेल मैं आपको आगे जाके बताऊंगा। आप अपनी एप्लीकेशन स्पीड पोस्ट या रजिस्टर्ड पोस्ट से भेज सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं वैकेंसीज के बारे में। तो जी हाँ दोस्तों, इसमें भर्ती हो रही है एमटीएस चौकीदार की, मसालची की, एमटीएस मैसेंजर की, एमटीएस सफाई वाला की, एलडीसी यानी कि क्लर्क की, वेटर की, ग्रूम की, बार्बर की, जीसी ऑर्डरली की, फटिग मैन की, ग्राउंड्समैन की, कुक स्पेशल की, कुक आईटी की, कुक ड्राइवर ऑर्डिनरी ग्रेड की, बूट मेकर रिपेयरर की, लेबोरेटरी अटेंडेंट तथा दोस्तों इसमें और भी पोस्ट की भर्ती है। और इस भर्ती के लिए दोस्तों क्वालिफिकेशन चाहिए दसवीं पास तथा बारहवीं पास। एलडीसी की पोस्ट के लिए दोस्तों कैंडिडेट बारहवीं पास होना चाहिए। ज़्यादा टोटल वैकेंसीज की बात है दोस्तों तो इसमें एक सौ अट्ठासी वैकेंसीज की भर्ती है। तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि आपको अपनी एप्लीकेशन के साथ क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स भेजने हैं दोस्तों। सबसे पहले तो दोस्तों आपको जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं सबकी फ़ोटोकॉपीज़ करा लीजिएगा और सब पे अपने सिग्नेचर कर लीजिएगा दोस्तों, यानी कि सेल्फ अटेस्ट कर लीजिएगा। इस टाइम दोस्तों आपको ओरिजिनल आपके डॉक्यूमेंट्स साथ में नहीं भेजने, इस टाइम आपको फ़ोटोकॉपीज़ भेजनी है। तो दोस्तों पहला डॉक्यूमेंट है आपके एजुकेशनल तरह प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन का सर्टिफिकेट होना चाहिए, बर्थ सर्टिफिकेट होना चाहिए। इसमें आप दसवीं क्लास का मार्कशीट या सर्टिफिकेट भेज सकते हैं दोस्तों। तीसरा डॉक्यूमेंट है कास्ट सर्टिफिकेट। यदि दोस्तों आप रिजर्व कैटेगरी के हैं तो आपके लिए अप्लीकेबल है। और चौथा डॉक्यूमेंट है दोस्तों, यदि आपके पास एक्सपीरियंस है तो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट की कॉपी आप साथ में भेजिएगा। पांचवा डॉक्यूमेंट है कॉपी ऑफ आधार कार्ड। और छठवां डॉक्यूमेंट है दोस्तों, आप अपनी एडिशनल दो फोटोग्राफ भेजनी है साथ में, और फ्रंट साइड साइड में फोटोग्राफ के आप सेल्फ अटैच कर लीजिएगा फ़ोटो। इसके साथ ही साथ दोस्तों सातवां डॉक्यूमेंट है कि आपको दो एनवलप साथ में भेजने हैं जिन पे आपका एड्रेस लिखा होना चाहिए। साथ ही साथ दोनों एनवलप पे आपको पाँच रुपये का स्टैंप लगा के भेजना है। दोस्तों इस भर्ती में कुछ जनरल कंडीशन तथा इंस्ट्रक्शंस भी हैं। जब आप भी दोस्तों अपनी एप्लीकेशन भरेगा तो आप साफ-साफ भर लेगा भर लीजिएगा दोस्तों, कोई भी कॉलम आपका छूटना नहीं चाहिए दोस्तों, ओवर राइटिंग नहीं होनी चाहिए। और जो भी कैंडिडेट दोस्तों शॉर्ट लिस्ट किए जाएंगे उन्हीं को दोस्तों फर्दर सिलेक्शन प्रोसेस के लिए बुलाया जाएगा। दोस्तों इस भर्ती में जहाँ तक फीस की बात है तो जैसे बताया कि इसमें आपको पचास रुपये का क्रॉस इंडियन पोस्टल ऑर्डर से दोस्तों पेमेंट करना है। आपका जो आईपीओ है दोस्तों वो होना चाहिए in favour of commandant Indian Military Academy payable at Dehradun. और दोस्तों पोस्टल एड्रेस पे ऑर्डर पे आप अपना नाम लिख लीजिएगा, पोस्ट का नाम लिख लीजिएगा, अपना एड्रेस लिख लीजिएगा, मोबाइल नंबर लिख लीजिएगा, ये सारी चीज़ें ज़रूर लिख लीजिएगा पोस्टल ऑर्डर पे। इस भर्ती में दोस्तों जहाँ तक आयु सीमा की बात है तो इसमें 18 साल से 25 साल और 18 साल से 27 साल तक वाले कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों इसके लिए क्रूशल डेट है 3 जनवरी 2022 और आपको दोस्तों age relaxation as per rules दिया जाएगा। 3 जनवरी 2022 दोस्तों इसकी लास्ट डेट है। जहाँ तक लोकेशन की बात है दोस्तों तो इसका लोकेशन है Indian Military Academy Dehradun Uttarakhand। और दोस्तों ये भर्ती का जो विज्ञापन है दोस्तों ये एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में भी दोस्तों प्रकाशित हो रखा है। इसकी डेट है 20 से लेके 26 नवंबर 2021 वाला न्यूज़पेपर एम्प्लॉयमेंट। और दोस्तों इसका डिटेल आप पेज नंबर 22 ऑनवर्ड्स पढ़ सकते हैं।
तो गाइस ये था सौ डिटेल आज की भर्ती का। आई होप दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिएगा और दोस्तों यदि आप पहली बार इस चैनल पे आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि सरकारी नौकरी की इन्फॉर्मेशन व अपडेट सबसे पहले आपको प्राप्त हो। दोस्तों जय हिंद, जय भारत।